Hello everyone, welcome to abhimanu IAS. And aspirants for preparing for UPSC exam, सभी को पता है कि मई के अंदर एग्जाम है आपका प्रीलिम्स का। That means we have near about six months and इस सिक्स मंथ्स के अंदर आपने अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना है। क्या स्ट्रेटजी आपकी होनी चाहिए सो that कि आपका सिलेबस के साथ साथ जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उन पे ज़्यादा फोकस किया जाए, जो आपके वीक एरियाज है उसको ओवरकम किया जाए। ओके, तो वो सभी ने अपनी प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ में प्रिपरेशन करनी है। अभी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ प्रीलिम्स का second paper that is CSAT। अब CSAT के एग्जाम को लेके काफ़ी स्टूडेंट्स के माइंड में एक नाइटमेयर बना होता है कि CSAT कैसे क्लियर करेंगे, मैथ्स तो हमारा वीक है, हमारा बैकग्राउंड नहीं है, मैथ्स कैसे करेंगे। तो देखिए CSAT का जो पेपर है उसके लिए अगर आप प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ चलते हो तो CSAT का पेपर आप इजीली क्वालिफाई कर सकते हो। ओके, थिंग इज कि आप एक बार सभी ने देखना है क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट एरियाज से स्टूडेंट्स हैं और आ, किसी का फर्स्ट अटेम्प्ट है तो किसी का सेकंड अटेम्प्ट है, तो उसके अकॉर्डिंग आपने डिसाइड करना है कि आपने कैसे प्रिपेयर करना है। ओके, अब उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रही हूँ। देखिए लास्ट वीडियो के अंदर मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप लोगों के साथ में डिस्कस किए थे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के और Logical Reasoning के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। तो काफ़ी स्टूडेंट्स की क्यूरी आ रही है कि मैडम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तो आपने मेरे हमारे साथ डिस्कस कर लिए, नाउ द थिंग इज कि वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम प्रिपेयर कैसे करें, should we go for a complete course from somewhere? तो मैं ये कहूँगी कि कोई ज़रूरत नहीं आपको कंप्लीट कोर्स की। आपने क्या करना है, कुछ सिंगल सिंगल टॉपिक्स हैं उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। कैसे करें उससे पहले एक बार सिलेबस देख लेते हैं थोड़ा सा। हाँ जी, एक बार सिलेबस रिवाइज कर लेते हैं। सिलेबस के अंदर क्या है आपका, quantitative aptitude, Logical Reasoning and English. Okay, अब देखो करना कैसे है प्रिपेयर। जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो यहाँ पे देखिए सिलेबस को मैंने थ्री कलर्स के अंदर यहाँ पे रखा है, ब्लू, रेड एंड ब्लैक। तो फर्स्ट थिंग इज कि सबसे ज्यादा फोकस मैंने किन किन टॉपिक्स पे करना है। ओके, किन किन टॉपिक्स के अंदर से ज्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में आ रहे हैं। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो जो red and okay number system, most important topic of UPSC CSAT exam. Okay, तो यहाँ से आपके नंबर सिस्टम अच्छे से प्रिपेयर कर लेना और नंबर सिस्टम में से भी कैसे करना है, direct question, conceptual questions, data sufficiency based questions, multiple statement based question, सभी अच्छे से प्रिपेयर करना है। Okay, then simplification, and in simplification word problems comes only.
आपको कैलकुलेटिव क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि हाँ आपके पास में uh, एक एक्सप्रेशन गिवन है और आप उस एक्सप्रेशन को सॉल्व कर रहे हो, नहीं, उस पर प्रैक्टिस नहीं करनी है। यूपीएससी में ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। सिंप्लीफिकेशन के अंदर वर्ड प्रॉब्लम्स आती है जिसके अंदर देखते हैं कि आप लॉजिकली कितने स्ट्रोंग हो। Okay, and some arithmetic calculation will be there, तो इसको आप करोगे। उसके बाद आ जाता है हमारे पास average, then ratio and proportion, problems on ages, permutation combination, percentage and the number series and data sufficiency. जब हम बात करते हैं डाटा सफिशिएंसी की, इन दैट केस जो क्वेश्चन है वो किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक से हो सकता है, but the question is in the form of data sufficiency. The question may be from number system, number system से जैसे क्वेश्चन है बट है कैसे, डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में। तभी मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि जो भी टॉपिक प्रिपेयर कर रहे हो उसको बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर करना है, एक एक कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। तो फर्स्ट राउंड में हमने ये जो मैंने रेड मार्क किए हैं इन सारे टॉपिक्स को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। ओके, उसके बाद आप देखो कि हाँ क्या मैंने क्वांट पे और टाइम डिवोट करना है, क्या मेरे आ, जो कुछ मैं मार्क्स इंग्लिश और Logical Reasoning से ले सकती हूँ, मेरी इंग्लिश अच्छी है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छा है, तो कुछ पार्ट मैं वहाँ से आ, ले सकता हूँ, ले सकती हूँ कुछ नंबर्स, या फिर मुझे आ, और थोड़ा सा टाइम इस पे लगाना है क्योंकि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलते हैं। ओके, तो अब उस केस के अंदर जब हम सेकंड राउंड लेते हैं कि अब कौन से टॉपिक्स कवर किए जाएं, तो उस केस में जो मैंने ब्लू यहाँ पे किया हुआ है, yes, LCM HCF, profit loss, time and work, time distance, mixture and alligation and data interpretation, आप इन टॉपिक्स को कवर करोगे। ओके, अब कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि नहीं मैंने तो पूरा ही कंप्लीट सिलेबस करना है, तो आप बाकी के टॉपिक्स को भी कवर कर सकते हो, लाइक पार्टनरशिप। वैसे पार्टनरशिप से क्वेश्चन एग्जाम में नहीं मिलते हैं, रेयरली कभी क्वेश्चन आ जाता है, अदरवाइज नहीं आता है। ठीक है, मेंसुरेशन से, ज्योमेट्री से एक क्वेश्चन आपको एक से दो क्वेश्चन मिल जाते हैं। ठीक है, बट इसका जो सिलेबस है वो काफ़ी वास्ट में है, इन एक या दो नंबर के लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। Done, now it depends on you कि हाँ आप टाइम डिवोट करना चाहते हो, आपको लगता है कि हाँ जीएस तो मेरा सारा अच्छे से है, मुझे इस पे ज़्यादा टाइम डिवोट करना है, in that case you can do, otherwise you can skip, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, छोड़ दो। ठीक है, हाँ जी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं pipe and cistern, pipe and cistern again time and work आपको आता है, अगर आप लॉजिकली स्ट्रॉन्ग हो देन इन दैट केस आप इस तरह का अगर क्वेश्चन आ भी जाता है तो कर लोगे, बट रेयरली आपको क्वेश्चन मिलता है। Okay, simple interest, compound interest again you can skip.
सिंगल क्वेश्चन आपको मिल सकता है एग्जाम के अंदर, रेयरली इस पे से भी क्वेश्चन आता है तो आप स्किप कर सकते हो। बट सभी के माइंड में एक और भी है कि हर बार जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन के अंदर से क्वेश्चन नहीं आ रहे थे एग्जाम के अंदर, ठीक है, वन या टू क्वेश्चन हमें मिलते थे, but this time in 2022 there were four questions from permutation combination. Okay, तो मैं ये कहूँगी कि अगर आप लोगों के पास टाइम है, जीएस का सेक्शन आपका पूरा प्रिपेयर है, ठीक है, और आप टाइम डिवोट कर सकते हो, in that case you should go for the complete syllabus, otherwise there is no need, qualifying है। अगर आप फिफ्टी भी अटेम्प्ट करते हो तो इन दैट केस आप इजीली क्वालिफाई कर लोगे। सो, आपने सेलेक्ट करना है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को। तो यहाँ पे भी मैंने आपको बताया कि जैसे कि ये अपने पास में जो मैंने रेड मेंशन की है, इन टॉपिक्स के अंदर से तो आपको एक एक सिंगल सिंगल पॉइंट अच्छे से कर लेना है। डन। सेम वे अगर हम Logical Reasoning की बात करें तो यहाँ पे भी मैंने मेंशन किया Logical Reasoning ईजी है, ईजी रहता है। तो यहाँ पे alphanumeric series one to two questions, blood relation, order and ranking, direction sense, coding decoding. जब आप कोडिंग एंड डिकोडिंग करते हो तो लॉजिकल अल्फाबेट आपका ऑटोमेटिकली हो जाता है, आपको अलग से करने की जरूरत नहीं है, दोनों इकट्ठे प्रिपेयर हो जाते हैं। सिलोजियम, जब सिलोजियम आप प्रिपेयर करते हो in that case Venn diagram आपका ऑटोमेटिक प्रिपेयर हो जाता है। डन। अर्थमेटिक रीजनिंग, अब ये जो अर्थमेटिक रीजनिंग है ये क्या है? अर्थमेटिक रीजनिंग जो अभी हमने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में डिस्कस किया, बट दिस इज सिंप्लीफिकेशन, है ना। तो ये वाला जो पार्ट है ये चला गया है क्वांट के अंदर, तो ये हमने अच्छे से प्रिपेयर करना है। जब आप क्वेश्चंस देख रहे हो तो आपको ये क्वेश्चंस अर्थमेटिक रीजनिंग के फॉर्म में भी मिल जाएंगे और सिंप्लीफिकेशन के अंदर भी। सेम वे जो क्रिटिकल रीजनिंग है इसके क्वेश्चंस एग्जाम में आने अभी तीन चार सालों से एग्जाम में नहीं आ रहे हैं क्वेश्चंस। ओके, इसमें कौन से क्वेश्चन आते हैं? Statement and conclusion, statement and inference, assumption, है ना। तो ये वाले जो क्वेश्चंस हैं ये आपके आ, आजकल आ रहे हैं एग्जाम के अंदर, but not in the form of statement, they are come in the form of reading comprehension. So ये वाला पार्ट आपका इंग्लिश में चला गया। Then and then data sufficiency, मैंने अभी आपको बताया कि जो डाटा सफिशिएंसी है दिस इज अ टाइप। अब डाटा सफिशिएंसी के अंदर से आपको क्वेश्चन मिल सकता है ब्लड रिलेशन का, डाटा सफिशिएंसी से ही आपको क्वेश्चन मिल सकता है ऑर्डर एंड रैंकिंग का, इट डिपेंड्स। तो data sufficiency is a type, इसको आपने अच्छे से कर लेना है। ओके, तो फर्स्ट राउंड में आपने क्या करना है, फर्स्ट राउंड में आपने जो हमारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो मैंने आपको बताया, जो मैंने रेड यहाँ पे किए हैं, सबको प्रिपेयर कर लेना। डन। अब बारी आते हैं कि हाँ मेरे पास और टाइम है तो मैं कुछ और टॉपिक्स भी देख लूँ, ठीक है। तो उस केस के अंदर जो यहाँ पे मैंने ब्लू किया है तो ब्लू वाले टॉपिक्स को आपने देखना है। क्लॉक एंड कैलेंडर इजी है, क्लॉक एंड कैलेंडर आप कर सकते हो। लॉजिकल वेन डायग्राम सीटिंग अरेंजमेंट, पजल। अब जो बेटा सीटिंग अरेंजमेंट और पजल है ये काफ़ी वास्ट में है, अगर हम देखें तो काफ़ी वास्ट में है। आपने क्या करना है इसके अंदर से, इसमें जस्ट आपका जो कंसेप्ट है कि हाँ कैसे मुझे पजल बनानी है, कैसे अरेंजमेंट मैंने करनी है, जस्ट उसके ऊपर फोकस करना है। बहुत बड़ी बड़ी पजल्स एग्जाम में नहीं आती हैं, ऐसा नहीं है कि एक पजल आ गई तो उसमें फाइव क्वेश्चंस आपको मिल गए, नहीं, one to two questions only. Done. Same way arrangement पे one to two questions only, and uh, on the arrangement the questions are in data sufficiency form. Last time three questions थे आपके अरेंजमेंट पे बेस्ड, और वो उसके अंदर से भी दो क्वेश्चन डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में थे। तो अरेंजमेंट्स को भी आपने करना है, बट इसके अंदर भी समझना है लेफ्ट कैसे जाना है, राइट कैसे है, second to left, right face किधर है, तो वो सारा आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। ओके, यस। उसके बाद जो मैंने यहाँ पे ब्लैक किया है, you can skip those topics. Time है, सिलेबस कवर करो। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं इतना टाइम नहीं डिवोट कर सकता, नहीं डिवोट कर सकती, उस केस के अंदर you can skip these topics. अगर आएगा एक आध क्वेश्चन आएगा, कोई बात नहीं, छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये जो बट जो रेड में है, रेड वाला एक भी टॉपिक किसी ने स्किप नहीं कर रहा है, सभी ने अच्छे से कर लेना है। Okay, now come on English. English के अंदर सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन एग्जाम में आ रहे हैं, तो कॉम्प्रिहेंशन के अंदर से भी क्वेश्चन आपको कैसे मिल रहे हैं, there are small comprehension and medium size comprehension. जो स्मॉल कॉम्प्रिहेंशन है, there are, there is only one question on that comprehension, और वो क्वेश्चन भी आपको कैसा मिल रहा है, यस, इन्फ्रेंस पे बेस्ड क्वेश्चन आ गया, पैराग्राफ है, इन्फ्रेंस, कंक्लूजन, आर्ग्यूमेंट, अजम्पशन। यहाँ पे कंफ्यूजन है कि हाँ जी ये अजम्पशन है या कंक्लूजन है, तो ये वाले जो पॉइंट्स हैं उनको माइंड में रखना है। Crux of passage, tone of passage, passage, message conveyed by the passage, critical sorry central idea of the passage, this kind of questions are coming in RC. अगर आपका हिंदी मीडियम है या फिर इंग्लिश है तो दोनों के अंदर ही जो क्वेश्चंस है वो आपको इस टाइप के मिल रहे हैं। अब इसका क्या सॉल्यूशन है, इसके लिए कोई अलग से प्रिपरेशन नहीं करनी। You can practice on comprehension, और जो कॉम्प्रिहेंशन आते हैं एग्जाम के अंदर उसमें भी मैं आपको बताती हूँ कैसे कॉम्प्रिहेंशन मिलते हैं। The comprehensions are of latest pattern, means कि जब आप न्यूज़पेपर रीड कर रहे हो, ऑब्वियसली सभी newspaper I think one to two newspaper सभी इस टाइम पे रीड कर रहे हैं, तो जो न्यूज़पेपर आप रीड करते हो तो उसका एक पैराग्राफ जब रीड करते हो तो उस टाइम पे थोड़ा सा हमने अपने माइंड पे हल्का सा स्ट्रेस डालना है कि यहाँ पे क्या कंक्लूजन निकल रहा है इसके कॉम्प्रिहेंशन से, ठीक है, ये जो मैंने पैरा रीड किया है इससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है, या यहाँ पे ऑथर मुझे क्या कहना चाह रहा है, यहाँ पे पैसेज का टोन क्या गया है, नेगेटिव है, पॉजिटिव है, ओके। तो इस तरह से तो वो आपका ये वाला पार्ट आपका अच्छे से तैयार हो जाएगा। That means कि ट्वेंटी फाइव के अंदर से टेन तो आप इजीली कर लोगे टेन।
ठीक है ना। तो यहाँ से भी आपका निकल आएगा। तो इस तरह से हमने प्रिपरेशन करनी है। नाउ द थिंग इज कि अब जो सिंगल सिंगल मैंने आपको टॉपिक बताए हैं रेड वाले, वो कैसे करें, वो जो सिंगल सिंगल टॉपिक है उनको हमने कैसे प्रिपेयर करना है। तो अब उसके लिए आप क्या कर सकते हो, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि देखिए आपको कंप्लीट कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक लिंक है यहाँ पे, इस पर्टिकुलर लिंक पे आपने जाना है। आप जब इस पर्टिकुलर लिंक पे जाते हो, इन दैट केस यस, यहाँ से आपको microcourses ओपन हो जाएंगे। अभी जो microcourses यहाँ पे आपके पास में आ रहे हैं, हाँ जी देखिए सारे microcourses यहाँ पे आपके पास अवेलेबल हैं। Quant, logical reasoning, decision making, English comprehension. Now thing is what, important topics, important topic अभी मैंने क्या बताया, नंबर सिस्टम मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या करना है आपने, सिंपल यहाँ से आप जाओगे, ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो, अगेन आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि जो नंबर सिस्टम है, एलसीएम, एचसीएफ, ट्रिक, सारे यहाँ पे टॉपिक्स आपको मिल रहे हैं। देखो सारे टॉपिक्स हमारे पास है। ऐसा नहीं है कि हाँ किसी भी टॉपिक को उठाया हमने कर लिया, नहीं, you will go for only the important topics, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपने यहाँ से देखने। अब देखो सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ नंबर सिस्टम की, तो हम यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे गए चेक डिटेल्स में, ओके, नंबर सिस्टम आ गया। अब नंबर सिस्टम के अंदर से भी आपके पास इसको कस्टमाइज आप कर सकते हो। क्या मुझे लेक्चर्स की नीड है? This is only need base. अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे लेक्चर्स की नीड है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको टेन लेक्चर्स मिल रहे हैं जिसके अंदर पूरा आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। डन। उसके बाद वेब नोट्स अगर आपको चाहिए, you can take the web notes. अगर आप कहते हो कि नहीं मुझे सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चंस चाहिए, then you can take practice question. There are 514 practice questions for number system. Okay, आप कहते हो कि नहीं प्रैक्टिस क्वेश्चन नहीं चाहिए, जस्ट कंसेप्ट मुझे क्लियर करना है, इसको हटा दो, रिमूव हो गया, सिंपल। तो जो आपकी रिक्वायरमेंट है आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो। इसके अलावा जब भी आप चेक कर रहे हो तो उससे पहले you can take three minute trial, यहाँ से आप स्टार्ट ट्रायल ले सकते हो। उसके लिए अगर आप ऑलरेडी आपका रजिस्टर है then you can enter your ID and password, otherwise यहाँ पे आप क्या करोगे, साइन अप कर लेंगे। साइन अप करेंगे, अपनी डिटेल्स फिल करेंगे, then you will get an OTP और वहाँ से आप अपना लॉगिन कर लेंगे। After that you can set your password and then all time you can open. अब यहाँ पे देखिए आ रहा है ना ये सारा लेक्चर्स आ रहे हैं, आप सभी को चेक कर सकते हो। ओके, सो आई होप सभी को क्लियरिटी आ गई कि कैसे हमने प्रिपेयर करना है, सिंगल सिंगल टॉपिक को हमने कैसे प्रिपेयर करना है। द नेक्स्ट थिंग कि अगर कोई भी क्यूरी जनरेट हो रही है आपके माइंड में कि हाँ किसी टॉपिक से रिलेटेड कोई क्यूरी है या फिर आ, सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई क्यूरी है, कोई भी CSAT से रिगार्डिंग आपकी क्यूरी है, in that case you can comment in the comment section without any hesitation. Comment करो कमेंट सेक्शन में। Okay, I will try to resolve your query. Done. इसके अलावा जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, सभी सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, सो that कि जो भी आपके न्यू वीडियोस आप आ रही है चैनल पे तो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। And all will be very helpful because I try to give you the best solution for your exam preparation. Done. So thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Best of luck.